देश में जीएसटी को लागू हुए छह साल हो चुके हैं और जीएसटी की औसत मासिक कलेक्शन भी डेढ़ लाख करोड़ रुपए के करीब पहुंच गई है, लेकिन इसके बावजूद जीएसटी की चोरी पर लगाम नहीं लग रही है। छह वर्षों के दौरान देश में करीब 3 लाख करोड़ रुपए की जीएसटी चोरी पकड़ी गई है और इसमें 1 लाख करोड़ रुपए की जीएसटी चोरी तो वित्त वर्ष 2022-23 के दौरान ही सामने आई है. अब सरकार इसी जीएसटी चोरी पर रोक लगाने के लिए कदम उठा रही है. आ, सर, इतनी बड़ी टैक्स चोरी आ, हो रही है, टैक्स चोरी ना हो इसके लिए ये कानून लाया गया, अब जीएसटी में भी चोरी हो रही है, क्या वजह है इसकी?
जीएसटी का हाल ऐसा जेल में सुरंग जैसा लगता है. जीएसटी को इसलिए लाया गया था कि पूरा डिजिटल स्ट्रक्चर होगा, कोई टैक्स चोरी नहीं होगी, सारे लोग बिल पे करेंगे, जब वो बिल दिखाएंगे तब उनको उनका इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलेगा, सारे अकाउंट्स का एक, एक पैरेलल स्ट्रक्चर होगा जिस पर उसकी जांच पड़ताल होगी. लेकिन जीएसटी को पाँच साल पूरे होने के बाद जो सूचना हमको मिलती है वो मिलती है कि करीब करीब एक लाख करोड़ रुपए के आसपास की टैक्स चोरी तो इसी साल पकड़ी गई है, सिर्फ इस साल के दौरान, जिस साल जीएसटी के कलेक्शन में सबसे ज़्यादा बढ़ोतरी दिखाई गई. दूसरी चीज़ है कि 3 लाख करोड़ रुपए की टैक्स चोरी जीएसटी के, के इतने सालों में दिखाई गई. टैक्स चोरी का तरीका बड़ा इनोवेटिव है और सबको पता है, जिस बारे में हम चर्चा भी करते रहे. टैक्स चोरी हुई है इनपुट टैक्स क्रेडिट के नाम पर. सैकड़ों कंपनियां भारत में कागजों पर बनाई गई जिनमें आधार और पैन का, पैन के चोरी के आधार और पैन का इस्तेमाल किया गया और उन कंपनियों के आधार पर इनपुट टैक्स क्रेडिट लेने की लेकर जीएसटी के पूरे सिस्टम में सेंध लगाई गई. ये सेंध ऐसे लगाई गई कि कोई भी कम, कोई भी व्यक्ति निजी तौर पर कोई सामान खरीदता है और उसे किसी कंपनी के नाम बिल करा लेता है और कंपनी उस पर इनपुट टैक्स क्रेडिट ले लेती है. इनपुट टैक्स क्रेडिट ध्यान रखना जरूरी है, इनपुट टैक्स क्रेडिट जीएसटी के सिस्टम की जान था. जीएसटी सिर्फ इसलिए आया था ताकि बार-बार टैक्स ना देना पड़े और अगर आप कच्चे माल पर टैक्स चुका रहे हैं तो तैयार माल पर उस टैक्स की लागत आपको वापस मिल जाए, और वही जो जीएसटी का सबसे बड़ा महत्वपूर्ण हिस्सा था वही टैक्स चोरी के चपेट में फंसा हुआ. इस साल जीएसटी प्रशासन को, आ, को की आंखें खुली हैं और उसने काफ़ी बड़ा अभियान चलाया है. भारत में कंपनियों के लाइसेंस बदले जा रहे हैं. अब क्या होने वाला? अब होने वाला है कि जीएसटी काउंसिल की अगली बैठक में जीएसटी को लेकर के नियमों में सख्ती होगी और ज़्यादा सख्ती होगी, और यहाँ से जिस इंस्पेक्टर राज को खत्म होने की बात हम कर रहे थे उसके वापसी होने का खतरा भी बनता दिखाई देता है.